अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं, अगर हमसे कोई फ़ोटो या कोई वीडियो पर्सनल डिलीट हो गया तो हम उसको कैसे रिकवर कर सकते हैं जस्ट एक ऐप के थ्रू। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा उस ऐप को डाउनलोड करने के लिए। जैसे हम प्ले स्टोर में आते हैं, इधर हमें एक फ़ाइल मैनेजर नाम से एक हमें ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। फाइल मैनेजर हम जाते हैं, इधर से फाइल मैनेजर आपने कौन सा डाउनलोड करना है, ये वाला, ठीक है, फाइल मैनेजर। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। इधर से ओपन करने के बाद डेटा रिकवर करने के लिए जो मेन स्टोरेज लिखा हुआ है तो आपने इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने इधर से थोड़ा नीचे आना है और जो मेन फोल्डर होता है जिसमें डेटा हमारा रिकवर होकर, ठीक है, बैकअप्स में आता है, तो उस फोल्डर को ओपन कर लेते हैं। वो फोल्डर हमारा है डी सी I am वाला, ठीक है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद ये जो थ्री लाइन्स आपको नज़र आते हैं, आपने इस पर क्लिक कर लेनी है, ठीक है। उस पर क्लिक करने के बाद नीचे नीचे आपको शो हिडन फाइल का ऑप्शन नज़र आएगा, तो आपने इसको टिक लगा लेना है इधर से, ठीक है। उसके बाद ये देखें दो फोल्डर्स ऊपर हिडन में आ गए हैं, ठीक है। एक डिलीटेड रिकॉर्ड का है और ग्लोबल ट्रेश का आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो इसमें जो रिकॉर्डेड वीडियो है, जो सॉरी ऑडियो है मेरा, वो इसमें आपको शो हो जाएंगे, ठीक है। आप इधर से रिकवर कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये जो नीचे हमें एक दूसरा बता रहा है ग्लोबल ट्रैश में 426 ए टी एम्स हैं जिसमें, ठीक है। तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। अभी देखिए एम पी टी फोल्डर बता रहा है इधर, तो आपने क्या करना है, दोबारा आपने जो थ्री लाइन है इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद शो हिडन फाइल पे क्लिक कर लेना है। तो ये देखिए बहुत सारे जो डिलीटेड फाइल हैं वो इधर शो हो रहे हैं, ठीक है। इसमें फ़ोटोज़ भी हैं और वीडियोज़ भी हैं, जो मैं बैकअप करना चाहूँ तो मैं वो रिकवर कर सकता हूँ। तो इस तरह आप कर सकते हैं। अभी आपने क्या करना है, अगर रिकवर करना है आपको आपको तो आपने किसी को भी इधर से सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ये जो मूव और कॉपी का ऑप्शन दोनों आपको बता रहा है, तो आप इधर से मूव करके जिधर आप चाहें उसको आपने पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ये देखिए मैं इधर पेस्ट कर लेता हूँ, तो मैंने इसको इधर पेस्ट कर लिया है। तो इस तरह आप डेटा रिकवर कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।